ambala बिजली विभाग का डिफॉल्टर उपभोक्ताओं पर करोड़ों रुपए का बिजली बिल बकाया है, जिसके बाद अब विभाग ऐसे उपभोक्ताओं के कनेक्शन काटना शुरू कर चुका है, जिसके चलते एक सप्ताह में पांच करोड़ से ज्यादा की रिकवरी हो चुकी है। वहीं हैरानी वाली बात तो ये है कि कई सरकारी दफ्तरों पर भी करोड़ों रुपए के बिजली के बिल बकाया है, जिसको लेकर बिजली विभाग कई बार नोटिस भेज चुका है। वहीं अधिकारी जल्द ही बिजली बिलों का भुगतान करवा देने की बात कर रहे हैं। कोरोना काल की शुरुआत से लेकर अब तक Haryana बिजली विभाग का डिफॉल्टर उपभोक्ताओं पर करोड़ों रुपए बिजली बिल बकाया है, जिसके चलते विभाग को आर्थिक तौर पर भारी घाटा सहना पड़ रहा है। डिफॉल्टर उपभोक्ताओं को विभाग बकाया भरने के लिए कई बार सरचार्ज माफी और किस्तों में पैसे भरने की छूट दे चुका है, लेकिन अब ऐसे उपभोक्ताओं पर बिजली विभाग सख्त हो चुका है।
बिजली विभाग में अभी यहाँ अगर मैं ambala सिटी की बात करूँ तो ambala सिटी में ही हमारा तकरीबन तीस करोड़ के हिसाब डिफ़ॉल्टिंग अमाउंट खड़ा है, जो कि हमने कंज्यूमर से लेना है, जिसमें कि हमारे कमर्शियल हैं, दुकानें जैसे हैं, उनका छः करोड़ रुपए के से ज़्यादा की अमाउंट खड़ी है। इंडस्ट्री में भी कुछ अमाउंट है, दो ढाई करोड़ रुपए की, वो भी खड़ी हुई है। और डी एस में तो है ही हमारा बीस करोड़ के आसपास जो अमाउंट खड़ा है, जो आम रूरल घरों का है। तो इसके लिए हमने अभी पीछे ड्राइव चलाया है, डिस्कनेक्शन है। हमने एक तो एन डी एस और जो L T category, industrial category में हमने एक तो पार्ट पेमेंट्स, यही विभाग का ऑर्डर है कि अभी पार्ट पेमेंट्स कोई नहीं ली जाएगी। इन दो कैटेगरीज में हमने पूरी अमाउंट लेंगे। आ, किसी का बिल डिस्प्यूट है या किसी का और इशू है, उस केस में पेमेंट पार्ट पेमेंट अलाउड है। अदरवाइज़ अगर बिल उसका ओके का है तो उस केस में पार्ट पेमेंट अलाउड नहीं है। और डी एस कैटेगरी में भी हमने पूरा अभियान चलाया हुआ है, कनेक्शन काटे जा रहे हैं, रोज़ डेढ़ सौ से दो सौ कनेक्शन ambala शहर के अंदर काटे जा रहे हैं, ताकि क्योंकि इसमें कुछ भी ऐसा भी निकल के आया, कुछ ऐसे भी कंज्यूमर्स हैं जिन्होंने अभी डेढ़ दो साल से पैसे नहीं भरे हैं, तो उन पे एक्शन लिया जा रहा है। और आगे भी ये ड्राइव हमारा जा, जारी रहेगा अगले महीने भी इसी तरह से। तो मैं अपील करूंगा, एक तो जो भी हमारे उपभोक्ता हैं वो अपना बिल, अपना बिजली का है वो।
बड़ी हैरानी वाली बात है कि ambala के mini secretariat, public health, panchayat विभाग, सिंचाई विभाग, मार्केटिंग बोर्ड व अन्य दफ्तरों पर करोड़ों रुपए के बिजली के बिल बकाया है। इस बारे में जब हमने एस डी एम हितेश कुमार से बात की तो उन्होंने बताया कि बिजली विभाग का पत्र मिलने के बाद ऊपरी विभाग को सूचना दे दी गई है, जल्द ही सभी विभागों के बिजली बिलों का भुगतान करवा दिया जाएगा।
हाँ, ये मैटर मेरे संज्ञान में आया था। अभी एक्शन साहब के यहाँ U H B one XEN से एक लेटर भी आ रखा है कि हमारा बिल काफ़ी पेंडिंग है, तो उसको जल्दी से जल्दी भरें। तो मैंने उसमें पता करवाया कि एक्चुअली काफ़ी टाइम से हेड में पैसा नहीं आ रखा था, तो इसलिए वो पे नहीं किया गया था। अब हेड में एक लेटर लिख दिया गया है, हेड में जल्दी से जल्दी पैसा मंगवा के और जो जितना भी बिल बनता है उसको पे करेंगे timely. And not only mini secretariat, other departments को भी उन्होंने नोटिस भेजे हैं और सारे जल्दी से जल्दी उसको भुगतान कर देंगे।
ambala में हर रोज एक सौ पचास से ज्यादा कनेक्शन काटे जा रही हैं। इस मुहिम के चलते बिजली विभाग एक सप्ताह में पाँच करोड़ रुपए रिकवरी करने में सफल हुआ है। ambala में कमर्शियल, डोमेस्टिक, इंडस्ट्री उपभोक्ताओं पर तीस करोड़ रुपए बिजली बिल बकाया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए ambala से कृष्ण बाली की रिपोर्ट।